हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आए बहुत अच्छे होंगे। Gujarat vs kolkata दोनों ही टीमें अपना पिछला मुकाबला जीत कर आई हैं। 13th match इनके बीच में होने वाला है, जानेंगे उसमें क्या स्पेशल होगा एंड कौन सी टीम ज़्यादा हैवी लग रही है, दोनों का कंपैरिजन भी करेंगे और स्टैट्स जानेंगे कि ये कौन सी टीम ये मुकाबला जीत सकती है। तो अगर आप ये चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं gujarat titans, इस जो टैली है उसमें नम, सेकंड नंबर पे है और जो kkr है वो फोर्थ नंबर पे है, यानी कि दोनों ही टीमें अपना जो पिछला मुकाबला जीत कर आई हैं बहुत ही बुरी तरीके से डोमिनेशन करके जीत के आई हैं। इन दोनों ही टीमों की इनकी बॉलिंग स्ट्रेंथ मानी जाती है। तो यहाँ पर अगर जहाँ इनका मुकाबला हो रहा है वो आपका narendra modi stadium में हो रहा है, वहाँ माना जाता है कि फास्ट बॉलर्स को मजा, जिसके फास्ट बॉलर्स अच्छा परफॉर्म करेंगे वही टीम आपको ज़्यादा जीतते हुए दिख सकती है। तो यहाँ पे अगर हम स्टैट्स पर जाएं तो यहाँ पर 20 मुकाबले में पहले बैटिंग करने वाली टीम 8 मुकाबले और गेंदबाजी करने वाली टीम 12 मुकाबले। एवरेज स्कोर की तरफ बढ़ोगे आप तो एक सौ बासठ फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, सेकंड का 152 है। और हेड टू हेड अगर हम बात करें Gujarat vs kolkata की, तो एक ही इनका मुकाबला हुआ जहाँ पे गुजरात जीती है, वो भी 8 रन से जीती है। तो इस साल इस स्टेडियम में एक ही मुकाबला होता है जहाँ पे गुजरात की टीम चेस कर रही थी और बहुत ही प्यार से उन्होंने चेस कर दिया था ये। तो यहाँ पे जो भी टीम टॉस जीतेगी वो गेंदबाजी का फैसला लेगी। अगर आपकी पहले बैटिंग आ जाए और दिन में मुकाबला ये, तो आपको 180 प्लस स्कोर तो कैसे भी लगाना चाहिए, तभी आप डिफेंडेबल होते हो। अगर आप 150 160 करते हो तो वो इजी चेज हो सकता है मेरे अकॉर्डिंगली। तो अब हम दोनों ही टीमों की बात करते हैं कि क्या लाइनअप्स हो सकती हैं, फिर हम कंपैरिजन करेंगे और फिर प्लेयर टू वॉच बात करेंगे कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि अपना इंपैक्ट छोड़ सकते हैं। पहले हम gujarat titans की बात करते हैं। तो मुकाबला गुजरात में ना, तो एक्स्ट्रा फास्ट बॉलर्स रखने की इनकी कोशिश होगी। तो यहाँ पे शुभमन गिल, रिद्धिमान साहा होंगे, देन आपके साई सुदर्शन, हार्दिक पांड्या देखने को मिलेंगे, David Miller, Rahul tewatia, Rashid Khan, Alzarri Joseph, Joshua Little, Mohammed Shami, Yash Dayal. अगर गुजरात की पहले बैटिंग आती है तो शामी को रिप्लेस कर सकते हैं विजय शंकर, देन विजय शंकर को रिप्लेस करेंगे मोहम्मद शमी। सो अब हम बढ़ते हैं kkr की तरफ, यानी kolkata Knight riders. तो इनकी टीम में जो ओपनिंग करेंगे Venkatesh Iyer और rahmanullah gurbaz, और जो नेक्स्ट मुकाबला होने वाला है ना तो उसमें जो narayan jagdeeshan को मौका मिल सकता है और मनदीप सिंह शायद बाहर होंगे, दोनों मैच में फ्लॉप हो चुके हैं ये। Nitish rana, Rinku singh, Andre Russell, Sunil narine, shardul thakur, Varun chakraworthy, Tim southee, Umesh Yadav. अगर पहले बल्लेबाजी आती है kkr की तो narayan jagdeeshan रखेंगे, यानी कि एक्स्ट्रा बैटर रखेंगे, और गेंदबाजी आती है तो suyash kumar बहुत ही बेहतर परफॉर्म करके गए हैं पिछले मैच में वो, तो उनको playing 11 में मौका मिल सकता है। जब भी अगर बॉलिंग पहले आती है तो suyash kumar आपको 100% देखने को मिलने वाले हैं। तो अगर हम इन दोनों ही टीमों को कंपेयर करने की कोशिश करें तो गुजरात का अगर ओपनिंग स्लॉट यानी ऊपर के टॉप 3 बैट्समैन की आप बात करेंगे, जिसमें आपके साई सुदर्शन, शुभमन गिल, रिद्धिमान साहा, तो शुभमन गिल और आपके नीचे साई सुदर्शन ने परफॉर्म किया। वहीं अगर आप kkr की तरफ जाएंगे तो rahmanullah gurbaz ने परफॉर्म किया है, और जो तीसरे नंबर बल्लेबाज है उसकी श्योरिटी नहीं कि तीसरे नंबर पर कभी Venkatesh Iyer भी आ जाते हैं और कभी आपके इस बार भेजा था मनदीप सिंह को, तो यानी कि सेटलमेंट नहीं है इनके टॉप ऑर्डर में। तो कहीं ना कहीं जो पलड़ा भारी है ना वो गुजरात का है टॉप ऑर्डर में। अगर हम जाएं मिडिल ऑर्डर में तो इनके मिडिल ऑर्डर में आप देखोगे Nitish rana है, Andre Russell है, shardul thakur है, Sunil narine है, Rinku singh है। और वहीं गुजरात की तरफ जाएंगे तो हार्दिक पांड्या है, डेविड मिलर है, Rashid Khan है। तो ये जो इनका मिडिल ऑर्डर है ना, तो इनको मैं थोड़ा सा पलड़ा गुजरात को ही भारी मानूंगा, क्योंकि गुजरात की टीम ऐसी टीम है जो कि एक प्लेयर पर डिपेंड नहीं करती है। यहाँ पर कभी कोई कभी कोई मैच आपको जिता कर देता है, तो गुजरात का पलड़ा इसलिए भारी है। गेंदबाजी पर अगर आप जाओगे, मोहम्मद शमी, अल्जारी जोसेफ आपको देखने को मिलेंगे, Rashid Khan होंगे आपके पास एंड आपके yash daal होंगे। वहीं अगर हम जाएं केकेआर की तरफ तो उनके shardul thakur गेंदबाज होंगे, Varun chakraworthy होंगे, Sunil narine होंगे, suyash kumar होंगे, Tim southee भी आपको देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं गेंदबाजी में थोड़ा केकेआर के पास एडवांटेज है। केकेआर की स्पिन डिपार्टमेंट बेटर है आपके गुजरात से, और फास्ट बॉलिंग पर आप जाओगे तो वहाँ गुजरात बेटर है फास्ट बॉलिंग में। तो यहाँ पर आप कहीं ना कहीं देख रहे होगे ना कि दो एक से इनकी जो हमने टीम कंपेरिजन किया उसमें गुजरात का पलड़ा भारी है केकेआर की तरफ। तो केकेआर के Andre Russell गेंदबाजी में कमाल कर सकते हैं, बट उनको इतनी गेंदबाजी नहीं दे रही है केकेआर की टीम। उनके अलावा आपको Tim southee भी अच्छा कर सकते हैं, Sunil narine आपके तंग करते हुए दिख सकते हैं gujarat titans के प्लेयर्स को। और बल्लेबाजी में अगर मैं बात करूं तो बल्लेबाजी में इनके रहमानुल्लाह गुरबाज कंसिस्टेंट नजर आए, पहले मैच में पच्चीस छब्बीस रन बनाए थे और दूसरे में फिफ्टी लगाई है, तो कहीं ना कहीं वो एक यकीन दे रहे हैं। और इनके मिडिल ऑर्डर का एक और बल्लेबाज चलने वाला है, Rinku singh चल सकते हैं, Nitish rana चल सकते हैं, कि एक्सपेक्टेशन नहीं कभी कोई भी चल जाता है इनका खिलाड़ी। और मेरे हिसाब से इस मुकाबले को ना gujarat titans जीत रही है। आप बताइए कि इस मुकाबले को कौन जीत रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अमेजिंग कंटेंट के साथ।